हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ baked blueberry cheesecake और mango cheesecake की रेसिपी। इस चीज़ केक को आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर तैयार कर सकते हैं और अगर आपने इसे बाहर कभी भी खाया है किसी रेस्टोरेंट या कैफ़े में तो आपको पता ही होगा कि ये कितना महंगा मिलता है। इसका एक स्लाइस ही बहुत महंगा मिलता है, लेकिन आप काफ़ी कम खर्चे में घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें। तो चीज़ केक बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ लोटस बिस्कॉफ बिस्किट्स। एक्चुअली जो रियल में चीज़ केक बनाया जाता है वो इन्हीं बिस्किट से बनाया जाता है, पर अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप डाइजेस्टिव बिस्किट्स भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो लोटस बिस्कॉफ बिस्किट्स लिए हैं ये सिनेमन फ्लेवर के लिए हैं, हनी एंड सिनेमन। इनका स्वाद चीज़ केक में बहुत ही अच्छा आता है। आप अगर डाइजेस्टिव बिस्किट से बना रहे हैं तो आप उसमें क्वार्टर टीस्पून सिनेमन पाउडर डाल दें, तब भी आपके केक का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पर मैं ले रही हूँ 250 ग्राम बिस्किट्स। बिस्किट्स को हमें ग्राइंड करना है। मिक्सी के जार में हम इन्हें डाल देंगे। उससे पहले हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। हमें इनका एक फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार करना है। ध्यान रहे कि इसमें बिस्किट्स के बड़े-बड़े चंक्स ना रह जाएं। हमें इसका फ़ाइन पाउडर ही तैयार करना है। बीच में अगर मुश्किल हो रही है तो थोड़ा सा मिक्सी को हिला देंगे ना, तो ये बहुत ही आसानी से पाउडर रूप में परिवर्तित हो जाएगा। बीच में आप चम्मच से घुमा भी सकते हैं। चीज़ केक की इससे आसान रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलेगी। आप खुद सोचेंगे कि इतना आसान है ये चीज़ केक बनाना और आप झटपट बनाना शुरू कर लेंगे। बिस्किट्स का फाइन पाउडर हमने बना लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बटर। यहाँ पर हमें सॉल्टेड बटर का इस्तेमाल करना है, जिसको मैंने 10 सेकेंड्स माइक्रोवेव करके मेल्ट कर लिया है। मैंने यहाँ पर 100 एम एल मेल्टेड बटर ले लिया है। अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। लगभग एक मिनट के अंदर ही बिस्किट का पाउडर और मेल्टेड बटर अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। मैं ले रही हूँ बेकिंग पेपर, जिसको मैंने फोल्ड किया है और इसका जो टिप है इसे टिन के सेंटर पर लगा लिया। उसके बाद साइड्स को लंबाई के जितना एक्स्ट्रा निशान लगाकर एक्स्ट्रा पेपर को कट कर लेना है। अब जो ये राउंड वाला हिस्सा है हमें इसे दो बार कट करना है। जो बीच वाला हिस्सा है वो थोड़ा सा बड़ा होगा।
इसके बाद आपको इसे खोल लेना है। फाइनली इसे टिन पर लगाकर चेक करते हैं, अंदर इसे पुश किया है तो ये परफेक्टली केक टिन के अंदर फिट हो गया। अब पहले हम केक टिन पर हल्का सा बटर लगा देंगे, उसके बाद हम बेकिंग पेपर ये लगाएंगे ना तो ये अच्छे से चिपक जाएगा, ज़्यादा हिलेगा नहीं और हमारा केक परफेक्ट बनेगा। अगर आपके पास स्प्रिंग फॉर्म टिन नहीं है तो आप इस तरीके से इजीली चीज़ केक बना सकते हैं। ये देखिए क्रम्बल सा मिक्सचर तैयार हो गया है। इससे हम क्रीम चीज़ का बेस बनाकर तैयार करेंगे। बिस्किट के मिक्सचर को केक टिन में डाल दिया है। ये जो टिन है 6 इंच का केक टिन है। स्पैटुला से पहले इसे स्प्रेड कर लें, फिर पोटैटो मैशर से प्रेस कर लें। ऊपर से इसको बिल्कुल स्मूथ कर लेना है। उसके बाद हम इसको 10 मिनट के लिए 165 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्री हीटेड अवन में बेक कर लेंगे। ऐसा करने से चीज़ केक का जो बेस है वो परफेक्टली बनकर तैयार हो जाएगा। फिर हम इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छे से हमारा बेस बनकर तैयार हो गया है। वैसे तो चीज़ केक बाउल में बनाया जाता है, विस्कर से विस्क किया जाता है, या तो इलेक्ट्रिक बीटर है अगर आपके पास तो आप उससे भी बीट कर सकते हैं। लेकिन मैं लेकर आई हूँ एक नया तरीका, बहुत ही आसान, ना तो किचन के गंदा होने का डर, ना कुछ छींटे उड़ने का डर। मैं आज बनाऊंगी चीज़ केक का ये जो बैटर है मिक्सी के जार में। आज मैं आपको मिक्सी में बहुत ही आसानी से चीज़ केक बनाकर दिखाऊंगी कि कितनी आसानी से चीज़ केक बनकर तैयार हो जाएगा। आप भी सोचेंगे कि चीज़ केक बनाना इतना आसान भी हो सकता है। मैंने यहाँ पर 300 ग्राम क्रीम चीज़ ले लिया है जिसको मैंने मिक्सी के जार में डाला है। ध्यान ये रखना है कि जो क्रीम चीज़ है रूम टेम्परेचर का होना चाहिए ताकि क्रीम चीज़ सॉफ्ट हो जाए और आप इसे बढ़िया से बीट कर पाएँ। लगभग मिक्सी में 2 से 3 मिनट इसे बढ़िया से बीट कर लें। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कंडेंस्ड मिल्क। यहाँ पर मैं इसमें डालूंगी लगभग 200 ग्राम कंडेंस्ड मिल्क। कंडेंस्ड मिल्क डालने के बाद हम इसे वापस से बीट करेंगे लगभग 1 मिनट के लिए ताकि क्रीम चीज़ और कंडेंस्ड मिल्क आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना है, ओनली लगभग 1 मिनट काफ़ी होता है इसको बीट करने के लिए। अब मैंने ले ली है फ्रेश क्रीम। यहाँ पर मैंने चिल्ड फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल किया है, लेकिन ये लिक्विड फॉर्म में होनी चाहिए, ये इसमें कुछ गाढ़ा वाढ़ा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर मैंने 120 ग्राम फ्रेश क्रीम डालकर 30 सेकेंड्स के लिए वापस से बीट किया है।
इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग आधा बाउल ग्रीक योगर्ट। अगर आपके पास ग्रीक योगर्ट नहीं है तो आप एक बाउल दही को मसलिन क्लोथ में रखकर उसको टांग देंगे तो आपके पास गाढ़ा दही बनकर तैयार हो जाएगा, आप वो भी डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने डाला है टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, थोड़ा सा लगभग क्वार्टर टी स्पून मैं डाल रही हूँ लेमन जेस्ट। ये जो छिलका होता है ना, इसका जो है बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। और इसी वाले नींबू को मैंने ले लिया है, लगभग आधे नींबू का रस मैं इसमें डालूंगी। लेमन जेस्ट और नींबू का रस जो हम इसमें डालते हैं ना, तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल न्यूयॉर्क चीज़ केक के जैसा स्वाद आता है। आधा चम्मच मैंने वनीला एसेंस का ऐड किया है। उसके बाद अच्छे से लगभग एक से डेढ़ मिनट और बीट कर लेंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट स्मूथ Creamy टेक्सचर हमारा जो बैटर बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही मज़ेदार और Creamy मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। अब जो केक बेस हमने ठंडा करने रखा था वो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें ये मिक्सचर डालेंगे जो हमने तैयार किया है। ये सारा मिक्सचर अब इसमें डाल देंगे और ये देखिए केक टिन बेकिंग के लिए बिल्कुल तैयार है। दो से तीन बार टैप कर लेंगे ताकि बबल्स ना रहे। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक फॉइल पेपर और एक बेकिंग पेपर। उसके ऊपर रखेंगे ये केक टिन। हमें करना क्या है कि केक टिन को नीचे से कवर कर लेना है ताकि हम जब इसे बेक करें तो इसके अंदर पानी नहीं चला जाए। ये हो गया हमारा केक टिन बिल्कुल सेफ। अब एक बेकिंग ट्रे ले लेंगे जिस पर हम रखेंगे अपना केक टिन। अब हम इसमें डालेंगे गरम पानी, लगभग आधा से एक इंच। ये प्रोसेस हमें इसलिए करना है ताकि जब हमारा केक एक घंटे के लिए बेक होगा ना, तो उसमें केक में कोई भी क्रैक्स ना पड़े। बिल्कुल ये एक सेफ तरीका है चीज़ केक को बेक करने का। प्रीहीटेड अवन में 165 डिग्री सेल्सियस पर 55 टू 60 मिनट्स यहाँ पर हम केक को बेक कर लेंगे। 60 मिनट के लिए केक को बेक कर लिया है। आप देख सकते हैं केक काफ़ी अच्छे से बेक हो चुका है, क्रैक्स भी नहीं आए हैं। अब हम इसे एक दो मिनट पहले छोड़ देंगे। उसके बाद जब वो हल्का सा ठंडा हो जाए तब इसको साइड से निकाल लेंगे, लूज कर लेंगे इसके साइड्स को। अगर साइड से नहीं हटाएंगे तो जो केक है बीच में से दब जाएगा और साइड में से ऊपर रह जाएगा। हमें ऐसा नहीं होने देना है। इस तरीके से नाइफ को चला ले तो ये साइड्स लूज हो जाएंगे और केक बिल्कुल परफेक्ट निकलेगा। ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। मैं अब दो तरीके की टॉपिंग्स बना रही हूँ। पहले मैं बना रही हूँ ब्लूबेरीज की टॉपिंग्स। इसके लिए मैंने क्वार्टर कप पानी लिया है, एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर, चार चम्मच चीनी डाली है और लगभग क्वार्टर कप ब्लूबेरीज ली हैं। यहाँ पर मैंने ड्राइड ब्लूबेरीज का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो फ्रेश या फ्रोज़न ले सकते हैं। चारों चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स करने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को ऑन किया है। गैस को रखना है मीडियम फ्लेम पर और इसको कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाएंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए। मिक्स करते जाएंगे। इसके बाद मैंने लिया है पटैटो मैशर, जिससे ब्लूबेरीज को हम कर लेंगे मैश। उसके बाद भी लगभग एक से दो मिनट पकाएंगे और ये जो कॉर्नफ्लावर की जो स्लरी जो है ना वो लगभग ट्रांसपेरेंट दिखने लगे, हमें तब तक इसको पकाना है। उसके बाद ठंडा करने के लिए बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाए तब इसको हम फ्रिज में रख लेंगे। सेम मेथड से हम Mango की टॉपिंग बनाएंगे, जिसके लिए one tablespoon cornflour, quarter cup मैंने पानी लिया है, अच्छे से मिक्स किया है। लगभग दो से तीन चम्मच चीनी डालूंगी। एक आम ले लिया है मैंने, आप यहाँ पर चाहें तो आम की प्यूरी बनाकर भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे क्या है थोड़े से जो क्रंच मुंह में आते हैं ना तो अच्छे लगते हैं। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। इसको भी कंटिन्यूसली चलाते हुए मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट पका लेंगे। आप दोनों तरह की टॉपिंग्स में चीनी कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने जो चीनी डाली है ना तो जो एक परफेक्ट टेस्ट आता है ना उतनी ही चीनी मैंने ऐड करी है। इसको भी जब ट्रांसपेरेंट लगने लगे तब हम इसको भी बाउल में ट्रांसफ़र करके ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। क्या आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आप मेरी वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thank you कर सकूं। दोनों टॉपिंग्स जब रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब हम इसको अच्छे से फ्रिज में ठंडा करने के लिए रख देंगे। केक को मैंने पूरी तरह से ठंडा होने के बाद पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दिया था। ये देखिए कितनी आसानी से बिना स्प्रिंग फॉर्म टिन के भी हमने केक को बाहर निकाल लिया है बेकिंग पेपर की ट्रिक से। आप चीज़ केक को पाँच से छः घंटे के लिए ज़रूर से फ्रिज में सेट करें, उसके बाद ही आप टॉपिंग्स के साथ सर्व कर सकते हैं। आप चाहें तो ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं। कितना परफेक्ट स्लाइस कट के बाहर आया है, टेक्सचर भी देखिए कितना बढ़िया बनकर निकला है, बहुत ही ब्यूटीफुल केक दिख रहा है। अब आप अपनी पसंद की टॉपिंग, मेरे बेटे को ब्लूबेरीज़ की टॉपिंग पसंद है तो मैंने उसके लिए ब्लूबेरीज़ की टॉपिंग बनाई है। हस्बैंड के लिए मैंने Mango टॉपिंग तैयार की है। आप अगर चाहें तो क्रैनबेरी या स्ट्रॉबेरी, जो आपकी फेवरेट टॉपिंग हो, आप वो टॉपिंग इस चीज़ केक के साथ बना सकते हैं। फ्रेंड्स, इस एगलेस चीज़ केक को ज़रूर से ट्राई कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है।
आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप इसकी रेसिपी ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसकी फ़ोटो इंस्टाग्राम पर मुझे ज़रूर से शेयर कीजिए। अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं बहुत ही मेहनत और प्यार से वीडियो बनाती हूँ, तो मेरे मोटिवेशन के लिए प्लीज़ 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 बहुत सारे लाइक कीजिए। इस Rakshabandhan अपने भाइयों के लिए ये चीज़ केक बनाकर ज़रूर जाइए और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको, आपकी फैमिली को और आपके भाई को ये केक कैसा लगा। इस चीज़ केक के आगे सारी मिठाइयाँ फेल हैं, आपके भाई बहुत खुश हो जाएंगे। मिक्सी में इसे बनाना कितना आसान है वो तो आज आपने देख ही लिया। अरे वाह, यम्मी।